नमस्कार दोस्तों, target with P S Parihar channel में आपका स्वागत है। आज की इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं नई प्राथमिक शिक्षक भर्ती की। गुड न्यूज़ ये है कि आखिरकार जो मुख्य धारा की मीडिया है वो अब छात्रों का साथ दे रही है। छात्रों का साथ क्या दे रही है, वो यथार्थ बात कर रही है और प्राथमिक शिक्षक भर्ती का जो मुद्दा है वो उसको आगे उठा रही है। अगर आप समाचार पत्रों को देखें तो लगभग आज के सभी मुख्य समाचार पत्रों ने प्राथमिक शिक्षक भर्ती के मुद्दे को आगे उठाया है। ये हिंदुस्तान समाचार पत्र है जिसने ये खबर प्रमुखता से उठाई है कि उत्तर प्रदेश में दाखिला तो बढ़ा है, शिक्षकों के इक्यावन हज़ार पद रिक्त हैं। जो बड़े समाचार पत्र हैं, चाहे वो हिंदुस्तान हो, चाहे दैनिक जागरण हो, अमर उजाला हो, ये सभी पत्र सभी मंत्री देखते हैं, सभी जितने भी बड़े लोग हैं सब लोग देखते हैं और आखिरकार ये जो विद्यार्थियों की जो आवाज़ है उन तक पहुंचती है। देखिए आगे लिखा हुआ है कि बेसिक शिक्षा परिषद के डेढ़ लाख से अधिक प्राथमिक और उच्च प्राथमिक विद्यालयों में अभियान चलाकर छात्रों की संख्या तो बढ़ाई जा रही है, लेकिन सबसे अहम सवाल यह है कि इन बच्चों को पढ़ाने के लिए शिक्षकों की संख्या कब बढ़ेगी। निःशुल्क एवं अनिवार्य बाल शिक्षा का अधिकार आरटीई अधिनियम के मुताबिक प्राथमिक स्कूलों में तीस बच्चों और उच्च प्राथमिक स्कूलों में पैंतीस बच्चों पर एक शिक्षक होना चाहिए। यहाँ पर बहुत सारे आंकड़े दिए गए हैं, बहुत सारी बातें कही गई हैं और ये भी बताया गया है कि दो साल पहले जब ये मामला सुप्रीम कोर्ट में कट ऑफ का चल रहा था उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती का, तब सरकार की तरफ से खुद ये बात स्वीकारी गई थी कि इक्यावन हज़ार एक सौ बारह पद उत्तर प्रदेश में खाली है। और वहीं पर यह बात यहाँ पर लिखी हुई कि, कि हाँ, परिषदीय विद्यालयों में हर साल बारह हज़ार जो पद रिक्त होते हैं, तो इस हिसाब से पचहत्तर हज़ार पद उत्तर प्रदेश में खाली है। वहीं पर विद्यार्थी कई साल से नई शिक्षक भर्ती की मांग कर रहे हैं जो कि होनी चाहिए। तो देख सकते हैं आप लोग कुछ और भी समाचार पत्र हैं, वहां पर भी यही सब जानकारी दी गई है और पूछा गया कि आखिरकार कब बढ़ेंगे शिक्षकों के पद। यहाँ पर देख सकते हैं आप लोग, ये हेडलाइन यहाँ पर दी गई है कि कब बढ़ेंगे, बढ़ा है लेकिन शिक्षकों के पद कब बढ़ेंगे, और यही सब बातें यहाँ पर लिखी गई हैं जो उस समाचार पत्र में लिखी हुई थी। इसी तरीके से और भी समाचार पत्र में देख सकते हैं आप लोग, लिखा हुआ है स्कूलों में बढ़ा दाखिला, कब बढ़ाए जाएंगे शिक्षकों के पद। तो बेसिक शिक्षा विभाग के जो मंत्री हैं उन्होंने भले ही कहा कि हमारे पास अभी कोई प्रपोजल नहीं है, लेकिन हो सकता है कि जिस हिसाब से नामांकन बढ़े, रजिस्ट्रेशन बढ़े हैं और बेसिक में सुधार हो रहे हैं, तो आने वाले समय में एक नई शिक्षक भर्ती बड़ी आपको देखने को जरूर मिल सकती है। लेकिन इसके लिए इसी तरीके से मीडिया के माध्यम से, धरना प्रदर्शन के माध्यम से आप लोगों को अपनी आवाज़ ज़्यादा से ज़्यादा आगे उठानी होगी। सरकार में इसी तरीके का दबाव बनाना होगा। फिलहाल ये हो गया आज का वीडियो। पूरा वीडियो सुनने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।